play store से 85 एप्लीकेशन को गूगल ने हटा दिया है और ना जाने play store पर अभी कितने सारे एप्लीकेशन होंगे जो आपके mobile को नुकसान पहुंचा सकते हैं। हो सकता है उनमें से कोई एप्लीकेशन इस समय आपके phone में मौजूद हो और आपके phone को नुकसान पहुंचा रहा हो। वीडियो के साथ बने रहिएगा और इस वीडियो में हम बात करेंगे play store के कुछ secret एप्लीकेशन के बारे में जिन्हें आपको डाउनलोड नहीं करनी चाहिए, और अगर आप डाउनलोड करते हैं play store से कोई भी एप्लीकेशन तो आपको क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, यानी कि क्या क्या ध्यान रखना चाहिए। वीडियो के साथ बने रहिएगा। सबसे पहले तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करके आप उसे ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रविशंकर पाठक और आप देख रहे हैं my primary solution. सबसे पहले तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आप अपने phone में एप्लीकेशन कहां से डाउनलोड करते हैं, play store से करते हैं या गूगल पर सर्च करके डाउनलोड करते हैं। मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। play store पर ऐसे न जाने कितने एप्लीकेशन हैं जो आपके phone को नुकसान पहुंचाते हैं, आपके phone में वायरस लाते हैं, आपके phone में अनचाहा एड्स दिखाते हैं, यानी कि घुमा फिराकर आपके phone को खराब करने का काम करते हैं। और बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। भाई कभी भी अगर आप play store से एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो ज़रा सोच समझ कर डाउनलोड कीजिएगा, वरना आपके phone में भी वायरस आ सकता है, या फिर आपका phone हैंग करने लग सकता है, या फिर आपके phone में तरह तरह के पता नहीं कैसे कैसे गंदे इधर उधर के एड्स आएंगे, आप उनसे परेशान हो जाएंगे। एक समय तो आपको ऐसा लगेगा कि भाई मैंने गलत phone खरीद लिया है, इस phone की वजह से मेरे phone में एड्स आ रहे हैं। जी नहीं, आपके phone में एप्लीकेशन की वजह से सबसे ज़्यादा एड्स आते हैं। आप लोग देखते होंगे आपके phone के स्क्रीन पर ही एड्स आने शुरू हो जाते होंगे। तो ये सब होता है आपके phone में एप्लीकेशन डाउनलोड करने की वजह से। दूसरी बात मैं आपको बता दूं कि अगर आप play store के अलावा गूगल से एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, सर्च करके किसी वेबसाइट से एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, तो ये काम आप बंद कर दीजिए, क्योंकि अगर आप किसी एप्लीकेशन को वेबसाइट से या किसी थर्ड पार्टी जगह से आप डाउनलोड करते हैं तो वहां से डाउनलोड करना बंद कर दीजिए। अगर आप डाउनलोड भी करते हैं तो पहले देखिए कि उस एप्लीकेशन को किस व्यक्ति ने आपको रिकमेंड किया है, क्योंकि जिसने भी किया है उसके बारे में आप जानिए, क्योंकि अगर वो व्यक्ति अच्छा होगा, अच्छी बातें बताता होगा तो आपको हमेशा अच्छी चीज़ें ही बताएगा कि आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं या इस एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। किसी भी एप्लीकेशन को अगर आप play store को छोड़कर कहीं और से डाउनलोड करते हैं तो उस एप्लीकेशन के बारे में रिसर्च कीजिए, तभी आप अपने phone में उसे डाउनलोड कीजिए, वरना आपका phone खराब हो सकता है। दूसरी बात, अगर आप play store से किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं, ठीक है डाउनलोड मैंने कर लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब आप उस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तब आपसे वह एप्लीकेशन परमिशन मांगती है। अब परमिशन देते वक्त आपको ध्यान देना है कि वह एप्लीकेशन आपसे क्या क्या परमिशन मांग रही है। अब Camera वाली एप्लीकेशन आपसे phone नंबर की परमिशन मांगने लगे, या phone नंबर की एप्लीकेशन आपसे Camera की परमिशन मांगने लगे, आपके phone की गैलरी की परमिशन मांगने लगे, तो भैया ये गलत है। आप समझ जाइए कि यह एप्लीकेशन सही नहीं है आपके लिए।
तो ये सब बातें आप थोड़ा थोड़ा समझिए और आप सोच समझ करके ही किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। अभी play store से 85 एप्लीकेशन को हटाया गया है इस वजह से कि वो एप्लीकेशन आपके phone में तरह तरह के एड्स दिखाते थे, इतने गंदे गंदे एड्स दिखाते थे, उल्टे सीधे एड्स दिखाते थे और वो एड्स हटते भी नहीं थे, एक लिमिट टाइम के बाद ही हटते थे। जैसे एड्स शुरू हो गया आपके होम स्क्रीन पर तो ऐड चलेगा 1 मिनट तक, 2 मिनट तक, इसके बाद ही उस ऐड को आप हटा सकते हैं या खुद ब खुद हट जाएगा। तो इस तरह से बहुत सारे play store पर एप्लीकेशन है जो कि आपके phone को ख़राब कर देते हैं। तो ज़रा सोच समझ करके अगर आप किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो आप अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप पर शेयर कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और नीचे कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, bye bye, take care.